यह वीडियो नो जहां से मैंने लास्ट वीडियो एंड की थी वहीं से स्टार्ट हो रही है क्लीनिंग की मैंने अपने लिविटियो काफी लंबी हो गई थी तो फिर मैंने इस वाली वीडियो में यह शेर किया तो अभी तक जो है ना living room की सारी cleaning जो होती है ना मतलब dusting वगएरा चीज़ जो को हटा कर clean करना वो सब हो चुका था अब जो end में एक दो काम बचे थे जैसे की ये glass वाले जो gate है slider है इनको clean करना और साथ ही जो main door है उसको भी clean करना तो सबसे पहले ना मैं यहापर ये glass की मेरी window है इसको मैं साफ कर रही हूं व कंदब काफी time लगा पहले मैंने गीले कपड़े से इनको शाफ किया क्योंकि जैसे बर्सात वगेरा में जो है ना और धूल उड़ती ही रहती है तो शुपर काफी ज्यादा out यह थो पहले मैंने इसको गीले कपड़े से clean किया उसके बाद सूखे से क्लीन किया एंड उसके बाद मैंने कोलीन से क्लीन किया था बट इतनी शाइन आ गई थी ना इतने अच्छे से चमक गए थे और मतलब बाहर का सब कुछ एकदम क्लीर दिखाई दे रहा था इनसे लगी रहा था कि ग्लास है बीच में तो बस ये क्लीन किया ये सब क्लीन करने के बाद फिर मैं आ गई थी अपने में डूर की साइड और ये दोनों डूर भी जो है ना मुझे क्लीन करने थे तो ये जो वुडन वाला गेट है ये तो मैं फिर भी क्लीन करती रहती हूँ बट ये जो net वाला gate है ना ये ना मतब बहुत कम clean हो पाता है दिहान भी नहीं रहता और मतब ये होता भी नहीं है तो आज मैं इसको जो है ना अच्छे से clean करने वाली थी और इसको clean करने माना मुझे बहुत time लगा क्योंकि इसमें छोटी छोटी ना मैटल की ये पट्टियासी दी हुई हैं तो इनको एक करके क्लीन करना और इस गेट को मैंने तीन से चार बार क्लीन किया तब कहीं जाकर जो है ना इसमें शाइन आई थी तो फाइनली जो गेट वगएर थे वो भी सब क्लीन हो गए थे और अब जो है ना ज़ाड़ू वगएरा मैंने लगा ही ली थी अब जो नमबर था वो था मोपिंग करने का तो पूरे घर में जो है मोपिंग करूंगी मैंने जैसे आपको बताया था कि मैंने ज़ाड़ू तो जोहै ना सुबह लगा ली थी घर में बट मोपिंग वगएरा नहीं हुई थी और जब आपकी क्लीनिंग पूरी खतम हो जाती है ना तो वैसे भी जाड़ू पोछा अगर अ अच्छे से पोच्छा लगा दिया था और फिर जो है ना मतला काफी अच्छे से मेरा घर चमक गया था तो गाइस अभी देखिए टाइम होड़ाया पांच बचकर 35 मिनट से भी उपर ही और अब जाकर जो है तो बाहर से सब कुस दिखाई देता है तो अब जो ये विंटर में मैं कर्टेन डालती हुँ ना डाक कलर के ब्लू और वाइड वाले वह मैंने डाल दी हैं सोफे के कवर वगयरा निकाल कर मैंने यहां पर रख दी हैं अभी बिल्कुल हिम्मत नहीं है इनको लगाने की देखत कुछ मैंने नहीं क्या चेंजेज करने हैं कुछ मुझे मतलब डेकरेशन में भी वह आपके साथ शेयर करूंगी जब भी और्गनाइज करूंगी बस अभी यह है कि सारी जो है ना मतलब क्लीनिंग हो गई है लिविंग रूम की फैन वगयरा सब कुछ अच्छे से क्लीन हो मतलब मुझे काफी अच्छा लगा है सारे में मोपिंग वगयरा मैंने कर दी है तो अच्छा लगा है नहीं तो सारे में धूल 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 ती ना तो जैसे पैर रखो ना तो फिर धूल पता चल रही थी तो अभी ना मैं बस नहने जा रही हूं और बस फिर मिलती हूं आप पर आपके फेस पर आपकी बोडी पर ही गिरती है तो मैंने हेर वोस भी कर लिया था कि दूल अगयरा हुई है ना और कमर में इतना ज़्यादा दर्द होने लगा था इस टाइम कमर की मतलब बैंड बज गई थी और अभी जो है ना हमें डुगु को लेकर जाना था डोक्टर क पास तो मैंने जैसे आपको बताया था ना कि उसकी जो खाम हुआ था ना उसको तो येर में दुबारा पेन होने लगा था तो उसका जो है ना एक्सरे होना था बट फिर जो है ना हमांच ने कहा कि चलो मैं ही इसको लेकर जा रहा हूं तुम यही रहो ठक गई होंगी और व यहां पर अब जो है ना ओर्गिनाइज करने घर को तो कल तक तो सारी क्लीनिंग ही हुई थी और आज सुबह से ना मतलब कल की जो क्लीनिंग मैंने की थी उसकी ठकान मुझे अभी भी थी और तो बस मैं साम को थोड़ा सा जैसे मुझे अच्छा लगा ना तो मैं यहां पर ली थी सारी चीज़े अरेंज करूंगी जो जहां पर लगनी है तो गाइस मैंने ना सारी चीज़े निकाल कर यहां पर रख ली है और इनको ना मुझे और अर्गनाइज करना है जहां जहां पर भी लगाना है भी ना बस कल मैंने क्लीनिंग तो कर ली थी बड़ सामान जो है मैंने यह वाले डाले हैं क्योंकि मेरी जो मतब यह कर्टेन होते हैं इनके साथ यह वाले कुसन कवर और यह सोफा कवर ही ज्यादा अच्छे से जाता है तो बस यह कर दिया आप चलिए फटा-फट से जो ना और्गनाईज करते हैं जो चीजे जहां जहां पर जानी है तो बस मेरा बतलब नियू नियू लुकान आ जाता है घर का तो यहां पर वैसे तो यह मैंने अच्छे से कल क्लीन कर लिया था और क्लीन हो जाने के बाद मुझे जो जो चीजे यहां पर अरेंज करनी थी वो मैं यहां पर रखती जा रही थी और इस बार मदद थोड़ा सा मैं चें चीज़ कर रही थी तो अर्गनाइस हो गई ना तो मैं इस पर यह जो गींदा आर्टिफिचल होती है ना माला वह लगा थी पहले मैंने इसको ऐसे मतला राउंड राउंड करके लगा थी बट यह ना फिर बाद में मैंने देखा तो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी च्छी लग रही थी जो फैस्टिवल वाइबस है वह आ रही थी बिल्कुल और फिर जो है ना मैं यहां पर बस जो यह मेरी टीवी यूनिट है इसको भी कलना मैंने मतलब ऐसे ही नॉर्मल साफ कर दिया था सोचा था अच्छे से जो कोलीन से क्लीनिंग होती है ना वह मैं कल बार मैंने सोचा था कि थोड़ा सा यहां का जो मतलब और्गनाइजेशन है वह मैं थोड़ा मिनीमल रखूंगी जाता मतलब होचपोच सा नहीं करूंगी देखते हैं कैसा निकल कर आता है तो सारी चीजे यहां पर मैंने क्लीन कर ली थी और चीजों को जो है ना अरेंज कर दिया था उसके बाद जो है ना चाय का टाइम हो गया था तो चाय पीने का मन कर दा तो मैं आ गई थी फिर किचन में चाय बनाने के लिए और आज जो है ना मैं घर में अकेली ही थी क्योंकि हिमानसु की कोई ओफिस की तरफ से जो है ना पार्टी थी वो उसमें गए थे और अपने दोस्त को देखकर चला गया और फिर जब वो बाद में आया तो मैंने इसको तब दूद दिया तो अभी बस यहाँ पर जो है ना मैं सिर्फ अपने लिए ही चाय बना रही हूँ क्योंकि अकेली हूँ और साथ में जो मुझे स्नैक वगएरा खाना है ना वो भी मैं निकाल कर प्रेट में रख लूँगी और बस इस स्नैक वगएरा मैंने निकाल लिया था यह ना हम जब एक दिन रुगू को दिखाना गयते तब मैं लेकर आई थी और यहां पर देखें चाय भी बनका तयार हो गई थी थोड़ी सी जादा बन गई चाय आज मतला मुझे वो नहीं चला आईडिया तो बस यहां पर जो है ना चाय लेकर फिर मैं आ गई थी यहां अपने सोफे की साइड और अभी जो है ना मैं कपड़े फोल्ड कर रही हूं तो हुआ क्या जैसे कि कल मैं पूरा दिन क्लीनिंग में थी बट कपड़े तो वोश हुए ही थे तो दो दिन के ना इखटे हो गए थे कपड़े आज के तो मैंने वोश के ही थे कल के भी जो वोश के थे ना वो सफाई करने की वज़े से फोल्ड नहीं कर पाई थी तो फिर यह जो अभी आप देख रहे ना यह सिर्फ आज के दुलवे कपड़े हैं तो इनको फोल्ड कर दी हूं और जो कल के थे ना वो भी अंदर ही रखे थे उनको मैं लाना ही भूल गई तो जब मैंने इनको फोल्ड कर लिया उसके बाद मैं उनको लेकर आई बहार और फिर मैंन उनको फोल्ड किया तो मुझे ना मतलब परसनली बोलो तो यह जो ऐसे कपड़े डले रहते ना मतलब धुले होए मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लगते कभी मतलब मजबूरी हो या मैं ज्यादा थकी हूई हूँ काम और एक्ष्टा हो तभी मैं छोड़ती हूँ नहीं तो कपड़े जो है ना मैं फोल्ड करके ही रखती हूँ जहां तक मेरी कोसिस होती है कभी यात की बात ही अलग जैसे कल की क्योंकि कल जो है ना मैं खुद नहीं ही 6-6 बज़े थी और उसके बाद मैं इतनी ठकी हुई थी कि डिनर कैसे बनाया वो मुझे ही पता है तो कपड़े मैंने फिर आज के लिए छोड़ दिये थे तो यहां पर बस कपड़े वगरा फोल्ड किये और फिर उनको जो है ना सारे ही कपड़ों को मैंने उनके प्लेस पर रखा और उसके बाद मुझे और्गनाईज करने का कुछ भी टाइम नहीं मिला मतलब चीजों को सेटल करने का तो अभी भी जो है ना घर आदा ही सेटल हो पाया है और क्योंकि टाइम फिर हो गया था दीपक वगरा जलाने का तो मैंने जो है साम वाला दीपक जलाया उसके बाद फिर मैं आ गई थी किचन में डिनर बनाने के लिए तो वैसे तो डुगो और मैं ही थे क्योंकि हस्बेन भी और देवर भी जो ना लेट ही आएंगे दस बजे तक तो वो तो मदब पार्टी वगरा में ही खाके आएंगे तो बस डुगो और मैं ही थे और दिन में वैसे भी जो है ना भिंडी की सबजी बची थी तो थोड़ी सी थी भिंडी की सबजी और यह ना टिंडे जो होते ह से बनाई थी कोई भी मसाला एड नहीं किया था सिर्सों हल्दी और जो कस्मीरी मिर्षे ना वो एड की थी और उसी से जो है ना काफी अच्छा टेस्ट आ गया था सब्जी में मतलब मुझे काफी अच्छी लगी तो बस यहां पर देखिए सब्जी जो है 22,000 भी धुलना था तो उसके भी सारी काटोरिय वगरा मैंने निकालकर रख ली थी और जो मुझे खाली करनी थी वह मैंने खाली बी कर ली थी उसके बाद जो है मैं यहां पर आठा लगाने लगी थी तो रोटिया बनेंगी तो अभी जो है ना सब्जी मतलब बन रही है तब तो रोटिया ठीक बनती है अच्छी बनती है और मेरी रोटिय तो वैसे भी जो है ना मतब बिना पल्थन की होती है मतब जब कभी कभी ही मैं पल्थन वाली रोटिया बनाती हूं तो बस यहां पर जो है और फिर काफी टाइम लगाता है तो बस यहां पर रोटिया बनाई और रोटिया बन जाने के बाद की ही लगाया मैंने इनको और उसके बाद अब मैं लगाओंगी थाली खाने की तो यहां पर जो है प्लेट मैंने निकाल ली है सब्जी भी बन गी थी रोटिया भी मतलब मैंन की सब्जी डुगू को दूंगी क्योंकि उसे बहुत फेवरेट है और टिंडे की सब्जी भी तो जब डुगू ने खाई ना तो उसे टिंडे की सब्जी भी बहुत पसंद आई और उसने काफी अच्छे से खा ली थी दोनों ही सब्जियां मतलब मैंने आपको बताया ना कि जो सूखी सब्जी होती है वो खा लेता है अराम से तो उसने भिंडी और टिंडे की सब्जी दोनों ही अच्छे से खाई और फिर जो काम था वो था बरतन धुलने के लिए लगाने का तो यहां पर मैंने अपना डिस्वोसर लोड कर दिया है तो जी हां मैंने डिस्वोसर प इसका मतलब मुझे तो मतलब फायदा लग रहा है तो डिस्वोसर में बरतन लोड किये और फिर जो हाथ से धुलने थे वो मैंने मतलब जैसे कुछ बरतन होते ना जो हाथ से नहीं मतलब उसमें डिस्वोसर में नहीं धुले जाते तो वो मैंने हाथ से धुले और फिर बस ज जाओंगी डुगू को सुलाने के लिए तो बस गाईस यही था मेरा आज का व्लोग आई होप आप सब को पसंद आया होगा पसंद आया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए हो सके तो फैमली और फ्रेंड के साथ शेयर भी कर सकते हैं मिलत आपसे नेक्स वीडियो में तब तक बाबाई